सब्सक्राइब करें हमारे यूट्यूब चैनल को और साथ में घंटी को दबाएं लेटेस्ट वीडियो के नोटिफिकेशन सबसे पहले पाने के लिए दोस्तो दो साल पहले जब मुकेश अमबानी की टेलिकॉम कमपनी जियो ने अपना सिम लांच किया था तो कई दूसरी बड़ी टेलिकॉम सेक्टर की कमपनियों की तो मानो हवा ही निकल गई थी जी हाँ शुरू में जियो ने लोगों को भरपूर इंटरनेट मुफ्त में दिया जिसकी वज़े से कई नए लोग जियो के साथ चुड़े और साथ ही एटल वोड़फोन जैसी दिककच कमपनियों के ग्राहक तूटकर जियो के साथ चुड़ने लगे थे 2016 तक की बात करें तो 200 से 300 रुपय में सिर्फ एक या दो जी भी इंटरनेट ही पूरे महीने के लिए मिल बाता था वो भी सिर्फ 2G या 3G स्पीड पर आप भले ही जीओ का इंटरनेट उपयोग करें या ना करें लेकिन इस बात से कोई इंकार नहीं कर सकता है कि जीओ के मार्कीट में आने से इंटरनेट कई गुना सस्था हो गया है एक मीडिया रिपोर्ट के अनुसार जियो भारतियों को इतने कम दामों में इंटरनेट देने के बावजूद भी दुनिया की आठवी और भारत की दूसरी टेलिकॉम शेतर की सबसे जादा वेपार करने वाली कमपनी बन गई है सेप्टमबर 2018 तक की बात करें तो जियो ने लगभग 25 करोड से जादा लोगों को अपने साथ चोड़ा है जियो के साथ भारत के इतने सारे लोग जुड़े हुए हैं तो जियो भी अपने इन ग्राहकों के साथ मसबूत कनेक्शन बनाए रखने के लिए कोई न कोई नया शांदार और सस्ता ओफर तो पेश करता ही रहता है और साथ ही सभी जियो गरहकों का भरोसा जीतने के लिए जियो अपनी डाउनलोड स्पीड का भी खास ध्यान रखता है जी हाँ आपको बता दें कि हर बार की तरह जियो ने इंटरनेट के मामले में फिर से तहल का मचा दिया है टेलिकॉम रेगुलेटर ट्राई की एक नई रिपोर्ट के अनुसार जीयो की डाउनलोड स्पीड 12 महीनों से लगता टॉप पर चल रही है आपको बताते चलें कि जीयो की डाउनलोड स्पीड जहां 18.7 Mbps है वहीं वोडवून की स्पीड 6.8 Mbps से घटकर 6.3 Mbps आइडिया की स्पीड 6.2 Mbps से घटकर 6 Mbps और एरटेल की स्पीड 9.8 Mbps है जो की जीयो की डाउनलोड स्पीड से लगभग आधी है आपको बता दें कि डाउनलोड स्पीड हमारे ऑनलाइन वीडियो देखने में या इंटरनेट एकसेस करने में बहुत बड़ा महतु रखती है और जीयो पिछले 12 महीनों से अपनी डाउनलोड स्पीड को इस्थिर रखने में काम्याब रहा है दोस्तों आपकी एरिये में जीयो की इंटरनेट स्पीड अच्छी आती है या खराब आती है हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएं और अगर आप एक जीयो गराहक हैं तो इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें धन्यवाद